ए हेलो दोस्तों, ये कल वीडियो मैं बना नहीं पाया, थोड़ा सा बिजी रह गया, ठीक है। बना ही रहता, कुछ डेटा ही कलेक्ट कर रहा था, तो काफ़ी मैं बिजी हो गया, नहीं नहीं इसको मैं अपडेट कर पाया ना। तो जनरली कोशिश करता हूँ जिस दिन रिजल्ट आए उस दिन मैं अपडेट करूँ। और ये वीडियो इसलिए नहीं है कि आज स्टॉक 11% अप था in morning once upon like around साढ़े ग्यारह बजे के आसपास में साढ़े ग्यारह परसेंट अप तक गया, ठीक है। And I think close near six percent up, six seven percent up पे क्लोज हुआ है, ठीक है। आ, अब रही बात कि icici प्रूडेंशियल जो है मेरा, आप उसमें देखोगे, आप आ, मेरे वीडियोस में देखोगे तो मेरे वीडियोस में icici प्रूडेंशियल जो क्वींस ऑफ फाइनेंशियल है उसमें शामिल है, क्वींस ऑफ फाइनेंशियल, ओके। तो इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप हो, होप आप उसको ट्रैक कर रहे हो क्वींस ऑफ फाइनेंशियल को। मैं आपको लेके चलता हूँ वहाँ पे, ठीक है। हमने बनाए थे एक वीडियो क्वींस ऑफ फाइनेंशियल, ठीक है, आपको याद होगा यदि ये है, ठीक है, क्वींस ऑफ फाइनेंशियल। तो क्वींस ऑफ फाइनेंशियल में icici प्रूडेंशियल और I H D F C life दोनों ही एडेड है। मैक्स फाइनेंस में मैंने जानबूझ के ऐड नहीं करा था क्योंकि ये दो जो कंपनियां हैं icici प्रूडेंशियल और H D F C life, they're way ahead than any other company in India, I can say, ठीक है। थर्ड पे एस बी आई लाइफ आएगा, ठीक है, एस बी आई लाइफ थर्ड नहीं बोलेंगे, rather it's very very strong contender because they have a very strong brand as SBI and the kind of reach they have, um, it's very very difficult for any company to manage, okay. But again when it comes to private sector, तो अभी भी SBI life is like a, उसको जो लोगो है ना, इट्स लाइक ए, वो उसके थोड़े पक्ष में भी काम करता है और थोड़े एंटी भी काम करता है, ठीक है। तो जैसे आज के डेट में जितना सोफिस्टिकेटेड, um, डिजिटल वे में प्राइवेट कर सकता है, उतना अभी भी एसबीआई थोड़ा सा तो लैकाडेजिकल रहेगा थोड़ा, ओके। तो इसलिए दो ही कंपनियां एच डी एफ सी लाइफ और एस बी आई लाइफ मैंने सेलेक्ट किया था, okay, sorry H D F C life और icici प्रूडेंशियल लाइफ मेरे इसमें आप वीडियो में जाके इसको देखोगे आप तो उसको मैंने मेंशन किया था कि क्यों इतना बड़ा कंपनी है ये, ठीक है। अब रिजल्ट, कल के जो रिजल्ट आए थे तो बहुत लोग मैंने मेंशन करते कि नहीं ये तो बहुत ख़राब रिजल्ट है, ऐसा आ, कैसा आ, मतलब कोई खास नहीं है। ये आप देखोगे आ, ये वाला icici प्रूडेंशियल का है, ठीक है। तो एक्चुअली माइनस सिक्सटी फाइव परसेंट से इनका प्रॉफिट घटा था, ठीक है, प्रॉफिट जो है माइनस सिक्सटी फाइव परसेंट से गया था, ठीक है। लेकिन हाँ, लेकिन हुआ ये कि ये जो आ, जो और बाकी जो चीज़ें हैं वो हम नहीं समझते हैं, ठीक है। Generally we don't try to go inside the data, क्योंकि डेटा जितना इंपॉर्टेंस रखता है ना उतना केवल हेडलाइंस हेडलाइंस कभी नहीं देखना चाहिए। तो अभी तो कोई जाए तो बोले कि यार प्रॉफिट तो बहुत गिर गया, हाँ प्रॉफिट की तो हालत खराब हो गई, अब क्या करेंगे। यहाँ पे देखते हैं हम जगह डेटा, प्रॉफिट भी नेट प्रॉफिट, तो नेट प्रॉफिट जो अभी इसका आया कुछ 63 करोड़ और उसके पिछले क्वार्टर में 304 करोड़, तो अभी का सबसे सबसे कमजोर प्रॉफिट आया, ठीक है। लेकिन समझने वाली बात है कि आखिर फिर हो क्या रहा है, अंडरलाइंग बिजनेस का क्या हो रहा है, ठीक है। तो जो मेजर शिफ्ट जो मेजर शिफ्ट किया है icici Prudential ने, वो है जो कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम दिखता था, यूलिप्स। ओके, यूलिप्स इनका once upon a time just two years back, not very old, ULIP business जो था that was near about 82 percent, 82 percent ULIP. और इसीलिए एच डी एफ सी लाइफ का जो वैल्यूएशन है टू टाइम्स था icici Prudential के, केवल सिंगल रीजन से। अदरवाइज आज भी उनसे बेटर प्रीमियम कलेक्ट करता है, उनसे बेटर प्रॉफिट भी करता था एच डी एफ सी लाइफ, लेकिन यही बात समझ नहीं पा रहे थे। और यही बड़ा अच्छे तरीके से लिखा है लो, shift from ULIP to traditional demand for protection. Okay, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये लोग क्या किया है, इस क्वार्टर में देखोगे तो ये जो 82 परसेंट जो दो साल ढाई साल पहले की मैं बात बता रहा हूं, it has come near 42 percent, forty two percent, ठीक है। अब इनको, अब क्या इनका जो प्रोटेक्शन है, प्रोटेक्शन धड़ाधड़ बढ़ रहा है, फटाफट बिजनेस बढ़ रहा है प्रोटेक्शन का। और स्पेशली जो एक मैंने बताया था, एक दूसरे वीडियो में बनाया था, गारंटेड इनकम प्लान, जो गारंटेड इनकम प्लान में जिनका ग्रोथ जो डेढ़ जब से लोग लॉन्च किए हैं तब से जो है ना 90-95 परसेंट से बढ़ रहा है, वो गजब का है, ठीक है। तो और कुछ इंपॉर्टेंट डेटा देगा। और अगेन हर बार जब भी मैं, आ, मैं जब बात करता हूं icici Prudential का, तो जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज समझना है आईसीआईसीआई का, वो है इनका नेटवर्क, ठीक है। नेटवर्क इज एक्सट्रीमली स्ट्रांग. भाई आईसीआईसीआई बैंक की बात करो, आईसीआईसीआई बैंक का फुल नेटवर्क, ICICI demat securities का फुल नेटवर्क, आईसीआईसीआई लोम्बार्ड का फुल नेटवर्क, ICICI म्यूचुअल फंड का फुल नेटवर्क, माने कितना डेटा है इनके पास to mine and put artificial intelligence to understand कि and analytics to understand their like next important customers, ठीक है। तो ये चीज जो हो रहा है ना, ये ये मैं दो तीन साल से यही समझा रहा हूं कि यार केवल वैल्यूएशन पे मत जाओ, ठीक है, कि क्यों ऐसा हो रहा है, समझो उसके पीछे की इशू क्या है, ठीक है। तो जो मेन जो शिफ्ट, मेन जो शिफ्ट जो देख रहा है आज मार्केट, जो ग्रोथ हो रहा है, that is your VNB into new protection business. Protection business इतना तेजी से बढ़ रहा है ना, अच्छा, परसिस्टेंसी बहुत अच्छा, परसिस्टेंसी आपको पता होगा, परसिस्टेंसी होती है जितनी ज्यादा परसिस्टेंसी, ठीक है, उतना मतलब कि ये बताता है कि कितने पुराने कस्टमर वापस से आए हैं, ठीक है। पुराने कस्टमर का वापस आना इज लाइक कि इसको माना जाता है कि your brand is very strong, people have lot of faith in your brand, okay, lot of people are coming for second buy, अपने सारे प्रीमियम दे रहे हैं और नए खरीद रहे हैं, ठीक है। क्लेम सेटलमेंट रेशियो, ये भी माने अभी क्या है कि शुरू के दिन है, तो आपको हर इंश्योरेंस कंपनी, पता नहीं मैंने सब करते, लेकिन जो इंश्योरेंस कंपनी जितनी ज्यादा क्लेम सेटलमेंट रेशियो दिखाती है ना, मतलब हमको जितने क्लेम हुए उसमें से हमने 97.9% क्लेम हमने सेटल किया, ये बहुत बड़ी बात होती है। कोरोना में झोंक के पैसे इनके खराब हो रहे हैं, ठीक है, इसीलिए शायद इनका लॉस भी है, ठीक है। लेकिन आइडिया ये है कि this is not a one day business, ठीक है। इससे क्या होता है कि they kill the kill the competition itself. एक टाइम है, it's a brand building, claim ratio settlement is a brand building, okay. अच्छा, new business premium Y Y growth 22%, APY growth 27.5%, okay. Average premium के जो, जो ग्रोथ होता है और जो नए बिजनेस है, तो नए बिजनेस का बहुत इंपॉर्टेंस है। अच्छा, प्रीमियम डाइवर्सिफिकेशन, आ, तो प्रोडक्ट मिक्स, अब देखो ये लिंक्ड है, जब तक सॉरी 42 में होता है, ये फोर्टी, 48 हो गया जो कि 82 से आ रहा है। तो अब इसको आप समझो कि कहाँ 82, ठीक है, 82%, ये देखो, ठीक है, ये दिख रहा है 82%, ठीक है, ये 82% से जो कि एफ वाई 2018 में था, ये मैं बार बार सबको बताता हूँ कि टाइम लगेगा यार। एक टाइम था जब कि मोस्टली यूलिप बिकता था, तो ये कंपनी यूलिप बेचती थी, पैसे कमाती थी। After all this is here to make money, right. उसको डाइवर्सिफाई करने में इनको टाइम नहीं लगा, 82 को 48 कर दिए within 2 years, within 2 years यार, बहुत बड़ी बात है। और जो 11% नॉन लिंक था, ठीक है, उसको आगे 31 पे आ गए। हाँ, प्रोटेक्शन 6 से 16 आ गए, जो कि बहुत ही बड़ी बात है। ओवरऑल 16% आप बनाना, तो क्योंकि साइज इनकी बहुत बड़ी है, साइज कोई छोटा छोटा मोटा तो इंश्योरेंस कंपनी है नहीं, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूशन कोई सोच भी नहीं सकता है, इतना रीच, मतलब इवन एल आई सी के पास भी दम नहीं, मैं बोलता हूँ, ठीक है। जितना, जितना, जितना दम, अ, icici के पास है उतना एल आई सी के पास नहीं है। L I C is run by mostly their agents, ठीक है। और going forward no one's want to pay for agents यार। If the same, if the same product if I can buy from online, why I should give 30% money to agents? तो इसलिए एल आई सी का जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है agent network. They have not build lot of technology based network. वो ये, ये आपका ये icici Prudential कर रहा है।
ठीक है। Sum assured market share, market share अपना एकदम मेंटेन कर पड़े हैं तगड़े तरीके से। तो आपके प्राइवेट में लगभग लगभग सबसे बड़ी कंपनी है। परसिस्टेंसी दिखा रहे हैं यहाँ पे कि परसिस्टेंसी हमारी बढ़ती जा रही है। परसिस्टेंसी जितनी बढ़ रही है मतलब कि बहुत ही अच्छा कर रहा है, ठीक है। एवरी 90% प्लस अगर परसिस्टेंसी लोग जब मैच कर दिए ना तो they will create a super duper brand, तब जाके इसकी बात बनेगी। तब देखना कि कैसे, अ, सत्ताईस अट्ठाईस परसेंट से दे कैन ग्रो, ठीक है। सॉल्वेंसी रेशियो डेढ़ सौ परसेंट होना चाहिए, दो सौ सिक्सटीन परसेंट, मतलब कि दे हैव इनफ। वो, अ, mortality additional reserve of 332 crore they have put additional for corona, and yes corona में दिस गाइज आर लाइक, लेकिन यही मैं बता रहा हूँ जो सबसे बड़ा चीज जो मतलब क्या बोलेंगे, this is unfortunate but this is what the biggest thing happen for insurance company, specially life insurance and health insurance, कि जो चीज अगले 10 बरस में होना था ना वो 1-2 बरस में अब हो जाने वाला है। सबको पता चल गया कि भाई तेरे पास अगर इंश्योरेंस नहीं है तो तू तो कभी भी घायल हो सकता है और तेरे बहुत पैसे चले जाएँगे। अभी जिसके जिसके पास इंश्योरेंस था सब बहुत ईजिली जाके अपना बेड पे अपना कोविड के बेड पकड़ ले रहे थे, ठीक है, लगभग लगभग सब जिसके आइए अपना पैसा दिए जा रहे, ओके। तो इनका जो मेन, मेन जो इनका अब वो रह गया है, आ, मेन जो मोटिव हो गया है कि प्रोटेक्शन को कैसे 20% 20% के आसपास रखना, यूलिप को नीचे रखना, क्योंकि अभी भी यूलिप बहुत बिकता है तो फोर्टी, फोर्टी परसेंट से नीचे यूलिप को रखो, हाँ, और बाकी रेस्ट में आपका जो टिपिकल इन्वेस्टमेंट वाले होते हैं, जो इंडाउमेंट वगैरह हो गया। तो मेन प्रोटेक्शन ही है, प्रोटेक्शन और एन्यूटी बिजनेस आप देखोगे ना, यहाँ पे कहीं मेरे को एन्यूटी का दिखा रहा है, ये एन्यूटी देखिए, ये मैं बता रहा था आपको, ठीक है। एन्यूटी क्या भाग रहा है, क्या भाग रहा है, ठीक है। लॉन्च ही है क्यू वन में, ऐसे अभी रिसेंटली का ही लॉन्च है, ठीक है। और एन्यूटी वाई वाई ग्रोथ देखो कहाँ जा रहा है, 214%। मैं बता रहा था कि जो ब्रांड बहुत इंपॉर्टेंट, जो ब्रांड जितना स्ट्रांग होता है उसके एन्यूटी प्रोडक्ट सबसे ज्यादा स्ट्रांग होते हैं, ठीक है। तो मैक्स लाइफ एन्यूटी इतना अच्छे से नहीं बेच पाएगा, या मैक्स, मैक्स लोग, मेरा जो मानना है, this again my opinion, I am, I am giving disclaimer, it is my opinion, कि मैक्स ना बेतुके तरीके से, चाहे छोटे कंपनी बहुत बेतुके तरीके से, लेट मान, let's not take the name anyone, बहुत सारे लोग जो जो प्रोटेक्शन वाला है, जो मैक्स आपका जो टर्म इंश्योरेंस होता है, टर्म इंश्योरेंस बहुत उलझुल तरीके से अंडर राइटिंग हो रही है, बहुत कट हो रहा है इंडस्ट्री में। लेकिन आप ये सब जो कंपनियाँ हैं, एच लाइफ हो, icici, इसको बहुत ध्यान से देखती है कि हम कितना कैसे मेंटेन करेंगे अपना मार्जिन, थोड़ा कट हो जाए लेकिन कहीं हम रिस्क तो नहीं ले रहे हैं, वो सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो एन्युटी बिजनेस फाड़ है, फाड़ मतलब कि एच डी एफ सी लाइफ जो कर रही थी ना, उससे उसे कहीं कम न करने वाला है, ठीक है। आ, पेंशन और एन्युटी मस्त, इनका जो पेंशन फंड, पेंशन जो अपना पेंशन बिजनेस है वो सही साथ चल रहा है, कोई टेंशन नहीं इसमें। और चाहते क्या हैं कि लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल ग्रोथ जो भी हम बनाएँ उस बिल्डअप करें, लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल होना चाहिए और वेरी स्ट्रांग डिस्ट्रीब्यूशन बिल्डअप। क्योंकि इंश्योरेंस में क्या था, insurance is still not a pull product, मतलब खुद खुद कस्टमर नहीं आता है इन जनरल, बहुत सारे कस्टमर को खींचना ही पड़ता है, इसीलिए एजेंसी अभी भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है इसमें, ठीक है। तो ये जो कर रहे हैं analytics driven upsell channel, diversified product mix with ten percent product and twenty one percent non linked saving product, ये ये इनका मोटिव है कि ऐसे मेरे को करना है, ठीक है। 600 ये तो इनके बारे में बता रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में। डिस्ट्रीब्यूशन सबसे, इसमें कोई टेंशन ही नहीं है, डिस्ट्रीब्यूशन बहुत ही स्ट्रांग है इनका। हम्म बैंक इंश्योरेंस देखो खट्टर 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 बढ़ जा रहा है, क्योंकि बैंक इंश्योरेंस बहुत बड़ा चैनल होता है इनके लिए icici के साथ। बाकी ऐसा कुछ मैं I will not talk more about financial, क्योंकि फाइनेंशियल में 65% इनके लॉसेस हुए हैं, मतलब जो प्रॉफिट है वो कम गया है। कोविड में अच्छा खासा क्लेम नेट क्लेम जो total claims on account 459 crore, boss 459 crore अभी तक लोग दे चुके हैं, ठीक है। और अभी भी 330 करोड़ के इनके पास प्रोविजनिंग रखी हुई है जो कि यूटिलाइज नहीं हुआ है और खुदा न खास्ता यूटिलाइज नहीं होना चाहिए। लेकिन यही है कि जो मैं बताया कि जो चीज़ जो चीज़ 8-10 साल में होनी चाहिए थी, 10 साल में वो सारी चीज़ें बहुत जल्दी होने जा रहा है for all these insurance companies, ठीक है। वो एक।